हमारे ग्रामिन संस्कृती में फसल बोने से लेकर काटने तक की क्रिया में गीत समाहित हैं। घर में चावल कूटने आटा पीसने से लेकर भात रोटी पकाने तक की क्रिया में गीत गाये जाते थे जो की अब लुप्त होता जा रहा है। यह गीत माला उसी तूटी स्रिंखला को जोडने का प्रयास है कि फल, फूल, सब्जी जो हमारा शारिरिक और मानशिक कोशन करता है गीत की धारा से जुर जाए और खेत खलिहान में संगीत की रौनक पुनह लोटाए इस सद्प्रयास को कर रहे हैं कृशी धर्मी गीतकार स्री मनुरंजन प्रसाद राय आपके घरगाओं के गीतकार है अपने गीतों को उन्होंने स्वयम गाया भी है गीत के बोल सुमधुर है वहीं उसका स्वर मिठास की चासनी में डूबी हुई है साग सब्जी विश्यक गीतों की रचना सरल सब्दों में करते हैं और आपके मन में इस तरह वे गीत रच बस जाते हैं कि आप भुलाए भी नहीं भूलते मनोरंजन प्रशाद राय के गीतों में सुन्दर, सरस और शरल सब्दों का प्रयोग है जिसमें अपने अगल पगल के ग्रामिन परिवेश का ही चित्र प्रस्तुत है इनके गीतों में जहां इश्वर की वंदना है वहीं पेर पौधों के गुणगान भी दिखाई पड़ते हैं कहीं प्रेम का उक्षवास है तो कहीं अंतरमन की पीरा है मनोरंजन प्रशाद राय अपने फसल गीतों के माध्यम से आपके दिल में समाने आ रहे हैं गुनगुनाने आ रहे हैं धीरज रखिये आप सुनेंगे तो जूम उठेंगे और आप भी जैविक खेती की ओर अग्रसर होंगे ए बूरा बाबा भाई फिर से याद दिलाते हैं हम याद दिलाते हैं कदुआ जीवन रस देता है ये बात बताते हैं कदुआ की शाक्ति महान निति किया करो रस पान कदुआ की शाक्ति महान निति किया करो रस पान कितने माई की नितिया आँखों से भागी हैं वे करवच लेते पिस्तर पर सारी रात गुजारी हैं रस पान करो ये ओशदी रूठे निंद गुलाती हैं वे सर बर जाते ही थन में वापस आजाती हैं कदुआ की शाक्ति महान निति किया करो रस पान कदुआ की शाक्ति महान निति किया करो रस पान कदुआ की शाक्ति महान निति कि शाक्ति महान निति कि शाक्ति गैसों दीबागी चैंसन की आचूक दवाई हैं बाहर करता पीठे चैंसन तूल बगाई हैं मनो रंजन कैता फिर से एक विरसंग हो जाओ ना सादु भैरागी रामदेब का बचन सुहाओ ना तुम बचन निलाओ ना कदुआ की शाक्ति महान निति किया करो रसपार कदुआ की शाक्ति महान निति किया करो रसपार कदुआ की शाक्ति महान निति किया करो रसपार अदुआ की शक्ति महार नित किया करो रस पार